नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सक्सेस शेप्स के यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बायोलॉजी के 20 प्रश्नों को कवर करेंगे जो लगभग सभी प्रकार की परीक्षाओं में 50 से ज़्यादा बार रिपीट हुए हैं। तो ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इन 20 प्रश्नों को आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। ये जो 20 प्रश्न हैं लगभग 50 से ज़्यादा बार सभी प्रकार की परीक्षाओं में रिपीट किए गए प्रश्न हैं बायोलॉजी के। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं ये बीस प्रश्न कौन कौन से हैं। पहला प्रश्न हमारा है, आरबीसी यानी लाल रक्त कणिकाओं का जो कब्रगाह है किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हमारा है जो ऑप्शन ए है, स्प्लीहा जो होता है, प्लीहा को हम इंग्लिश में स्प्लीन भी कहते हैं, जो प्लीहा होता है इसको हम आरबीसी यानी लाल रक्त कणिकाओं का कब्रगाह कहते हैं। तो इसे भी आप याद रखिएगा, ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है। इसके साथ ही एक और प्रश्न बनता है आरबीसी से रिलेटेड कि आरबीसी का जो जीवन काल होता है वो कितना होता है। तो आरबीसी की जो लाइफ होती है वो लगभग 120 दिन की होती है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, ये भी प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। अगला इंपॉर्टेंट है, कौन सा हार्मोन हृदय गति को उत्तेजित करता है? तो इसका राइट आंसर हमारा है ऑप्शन सी, जो थायरॉक्सिन हार्मोन होता है यह हृदय गति को उत्तेजित करता है। तो ऑप्शन सी इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है, थायरॉक्सिन हार्मोन। अगला इंपॉर्टेंट है, कौन सा हार्मोन लड़ो और उड़ो हार्मोन कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हमारा है जो एड्रीनेलिन होता है, ये हार्मोन, ये हमारा लड़ो और उड़ो हार्मोन के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन बी इस ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है, एड्रीनेलिन। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, पुरुषों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हमारा है वैस्कटॉमी। पुरुषों की नसबंदी को हम वैस्कटॉमी के नाम से जानते हैं। वहीं अगर पूछे आपसे महिलाओं की नसबंदी को क्या कहते हैं, तो ट्यूबेक्टोमी महिलाओं की नसबंदी को कहते हैं। तो इसे आप याद रखिएगा। अगर पुरुषों की नसबंदी की बात की जाए तो उसको हम कहते हैं वैस्कटॉमी और महिलाओं की नसबंदी को कहा जाता है ट्यूबेक्टोमी। तो ये दोनों आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किस अंग के द्वारा किया जाता है? तो मनुष्य में जो ऐच्छिक गतियां होती हैं इनका नियंत्रण किया जाता है सेरिब्रम के द्वारा। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट है, पौधों में जल का परिवहन किसके माध्यम से किया जाता है? तो पौधों में जो जल का परिवहन होता है वह जाइलम के द्वारा किया जाता है। तो ऑप्शन जो डी एस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है, पौधों में जो जल का परिवहन होता है उसके विभिन्न भागों में वो जाइलम के द्वारा किया जाता है। वहीं अगर आपसे एग्जाम में पूछे कि पौधों के विभिन्न भागों में खाद्य सामग्रियों का जो परिवहन है वो किसके द्वारा किया जाता है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। पौधों में जो खाद्य सामग्रियां हैं विभिन्न भागों तक पहुंचाई जाती हैं फ्लोएम के द्वारा। तो इसे भी आप याद रखिएगा, जो फ्लोएम होता है इसके द्वारा पौधों में विभिन्न भागों में खाद्य सामग्रियां पहुंचाई जाती हैं। वहीं अगर पौधों के विभिन्न भागों में जल परिवहन के लिए कौन जिम्मेदार होता है तो उसका आंसर आपका जाइलम हो जाएगा। तो आप दोनों याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, श्वसन का नियंत्रण माइंड के किस भाग से किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो मेडुला ऑब्लोंगेटा होता है, इसके द्वारा श्वसन का नियंत्रण किया जाता है। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। यह हमारे मस्तिष्क का भाग होता है मेडुला ऑब्लोंगेटा, इसी के द्वारा श्वसन का नियंत्रण किया जाता है। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, शरीर का जो तापक्रम होता है किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो हमारे शरीर का जो तापक्रम है यह नियंत्रित किया जाता है हाइपोथैलेमस के द्वारा, यानी ऑप्शन जो ए इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है, हाइपोथैलेमस के द्वारा शरीर का जो तापक्रम है उसको नियंत्रित किया जाता है। तो ऑप्शन ए इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, मनुष्य के शरीर में पीनियल ग्रंथि कहाँ पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हमारा है हमारे मस्तिष्क में जो है पीनियल ग्रंथि पाई जाती है। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। इसके साथ ही यह जो पीनियल ग्रंथि होती है इसके कई नाम हैं जिन्हें आप याद रखिएगा, आत्मा का स्थान और तीसरी आँख का अवशेष। इस पीनियल ग्रंथि को हम आत्मा का स्थान या तीसरी आँख का अवशेष भी कहते हैं तथा यह जो पीनियल ग्रंथि है यह हमारे मस्तिष्क में पाई जाती है। इसके साथ ही हमारे मस्तिष्क में एक और ग्रंथि पाई जाती है जिसका नाम है पीयूष ग्रंथि, इसे भी आप याद रखिएगा। हमारे मस्तिष्क में एक और ग्रंथि पाई जाती है पीयूष ग्रंथि, इसे भी आप याद रखिएगा। तथा यह जो पीयूष पीयूष ग्रंथि होती है हमारे शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि होती है जो मस्तिष्क में भी में ही पाई जाती है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा मस्तिष्क से रिलेटेड एक और प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, इसका वजन कुल कितना होता है? तो हमारे मस्तिष्क का जो वजन होता है वो तेरह सौ से लेके चौदह सौ ग्राम के मध्य होता है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। हमारे दिमाग का जो वजन होता है, हमारे मस्तिष्क का जो वजन होता है वह तेरह सौ से लेकर चौदह सौ ग्राम के मध्य होता है। तो इतनी चीज़ें आप याद रखिएगा। पुरुषों के सेक्स हार्मोन को क्या कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो टेस्टोस्टेरोन कहा जाता है पुरुषों के सेक्स हार्मोन को। तो ऑप्शन जो बी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है, पुरुषों के सेक्स हार्मोन को टेस्टोस्टेरोन कहा जाता है। वहीं अगर हम महिलाओं के सेक्स हार्मोन की बात करें तो महिलाओं के सेक्स हार्मोन को प्रोजेस्टेरोन और एक और होता है एस्ट्रोजन। क्या होता है? तो महिलाओं में दो सेक्स हार्मोन होता है, एक होता है एस्ट्रोजन होता है और एक होता है प्रोजेस्टेरोन। तो महिलाओं में दो सेक्स हार्मोन पाए जाते हैं, पहला हो गया प्रोजेस्टेरोन और दूसरा हो गया एस्ट्रोजन। और पुरुषों में एक सेक्स हार्मोन पाया जाता है उसको कहते हैं हम टेस्टोस्टेरोन। तो इतनी चीज़ें आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण किसके द्वारा किया जाता है? तो हमारी जो आरबीसी होती है इनका निर्माण अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो में होता है। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। जो बोन मैरो होती है उसको हिंदी में हम अस्थि मज्जा कहते हैं, इसी में आरबीसी का निर्माण होता है। आरबीसी के साथ जो हमारी वाइट ब्लड सेल्स होती हैं और उसके बाद हमारा जो प्लेटलेट्स होता है, इन तीनों का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। तो इसे आप याद रखिएगा। मनुष्य के हीमोग्लोबिन में कौन सा धातु पाया जाता है? तो मनुष्य के हीमोग्लोबिन में लोहा यानी आयरन पाया जाता है। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, मनुष्य के हृदय मतलब मनुष्य के हीमोग्लोबिन में लोहा यानी आयरन पाया जाता है। अगला इंपॉर्टेंट है, रक्त प्लेटलेट्स को और किस नाम से जाना जाता है? तो हमारी जो रक्त प्लेटलेट्स होती हैं इनको हम थ्रोम्बोसाइट के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, मनुष्य के शरीर में पित्त का निर्माण कहाँ होता है? मनुष्य के शरीर में जो पित्त रस होता है उसका निर्माण कहाँ पे होता है, पूछा जा रहा है। तो हमारे लीवर यानी यकृत में, मनुष्य हमारे यकृत में जो पित्त रस होता है उसका निर्माण होता है। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है, यकृत में। अगला प्रश्न हमारा है, वृक्क यानी किडनी की इकाई को हम क्या कहते हैं? आपको बताना है कि वृक्क यानी जिसको इंग्लिश में हम किडनी कहते हैं उसकी इकाई को हम क्या कहते हैं? तो वृक्क की इकाई को हम कहते हैं नेफ्रॉन, यानी ऑप्शन जो बी है हमारा बिल्कुल सही है। वृक्क यानी किडनी की इकाई को हम नेफ्रॉन कहते हैं। तथा यह जो नेफ्रॉन होता है यह हमारी किडनी की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, यह जो नेफ्रॉन होता है हमारे किडनी यानी वृक्क का संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है। तो इसे आप याद रखिएगा, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। तथा एक चीज़ और किडनी से रिलेटेड पूछा जाता है कि किडनी में जो हमारा स्टोन हो जाता है, जो पथरी हो जाती है, वो किसके कारण से होती है? कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है कि किडनी में जो स्टोन हो जाता है, जो पथरी हो जाता है, वो किसके कारण से होती है? तो यूरिक एसिड और कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम फास्फेट, ये तीन जिम्मेदार होते हैं किडनी में पथरी होने के। कौन कौन से? यूरिक एसिड, कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम फॉस्फेट, ये तीन जिम्मेदार होते हैं किडनी में पथरी के। तो इसे आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, आंखों के नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग दान किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हमारा है जो आंख का कॉर्निया वाला हिस्सा होता है वो नेत्रदान के समय दान किया जाता है। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है, जो आंखों का हमारा कॉर्निया वाला भाग होता है वो नेत्रदान के समय दान किया जाता है। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। वहीं हमारे आँख का एक भाग होता है रेटिना। रेटिना से भी कई प्रश्न पूछे जाते हैं। इनमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि रेटिना पर जो किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वो किस प्रकार का बनता है, तो इसका राइट आंसर होता है वास्तविक और उल्टा। रेटिना पे जो किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वो वास्तविक व उल्टा बनता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारा है, मानव के रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सात दशमलव चार होता है मानव के शरीर के रक्त का पीएच मान। इसको मोस्टली लोग तीन दशमलव सात पाँच से लेके सात दशमलव चार पाँच के मध्य होता है। तो इसे आप याद रखिएगा, मोटी भाषा में इसको हम चार दशमलव चार, सात दशमलव चार भी कहते हैं। अगर आपको पूरा याद रखना है तो आप सात दशमलव तीन पाँच से लेके सात दशमलव चार पाँच ये याद रख सकते हैं। अगला है हमारा, मनुष्य के शरीर में पित्त का रस मतलब पित्त का निर्माण कहाँ होता है? तो यह एक प्रश्न रिपीट हो गया, इसका राइट आंसर मैं बताया था यकृत यानी लिवर में जो होता है पित्त रस का निर्माण होता है। अगला प्रश्न हमारा है, पौधों में क्लोरोफिल बनने के लिए किस तत्व की आवश्यकता होती है?
तो पौधों में क्लोरोफिल के बनने के लिए आवश्यकता होती है मैग्नीशियम की, यानी ऑप्शन जो ए इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। पौधों में क्लोरोफिल के निर्माण के लिए मैग्नीशियम की आवश्यकता होती है, तो ऑप्शन ए इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, जो कैप्सूल का आवरण होता है वो किसका बना होता है? तो इसका राइट आंसर हमारा जो कैप्सूल का आवरण होता है यह स्टार्च का बना होता है, यानी ऑप्शन जो ए है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। कैप्सूल का जो बाहरी आवरण होता है, बाहरी भाग होता है, वह स्टार्च का बना होता है। तो दोस्तों यहाँ पर 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट जीव विज्ञान के प्रश्नों को कवर कर लिया है। ये सभी प्रश्न सभी प्रकार की परीक्षाओं में लगभग 50 से ज़्यादा बार रिपीटेड प्रश्न है, तो इन प्रश्नों का आप जरूर दिमाग में रख लीजिएगा अपने। इनसे लगभग 4 से 5 प्रश्न आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.